हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Basic Foundation यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग दिसंबर 2021 का complete monthly current affair discuss करेंगे। इसके अंदर हम लोग 100 प्लस Selected MCQ discuss करेंगे, जो कि आप सभी को असम का किसी भी एग्जाम में हेल्प करेगा। इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन है, Boita Bandana is a festival traditionally celebrated in which of the following state. Boita Bandana कौन सा स्टेट में मनाया जाता है? उड़ीसा स्टेट में मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Abhijit Banerjee has authored a new book titled Cooking to Save Your Life. Abhijit Banerjee receive the Nobel Prize in which field? Abhijit Banerjee को नोबेल प्राइज कौन सा फील्ड में मिला था? इकोनॉमिक्स का फील्ड में मिला था 2019 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the theme for International Day for the Elimination of Violence Against Women? 2021 में International Day for Elimination of Violence 25 नवंबर को मनाया गया। इसका थीम बताना था। इसका थीम था Orange the world end violence against women now. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian airport is set to become net zero carbon emission airport by 2030? उस एयरपोर्ट का नाम है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won the best actor award of International Emmy Award 2021? International Emmy Award 2021 का जो New York City United State of America में हुआ था, इसके अंदर बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला? उनका नाम है डेविड टेनेट। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड हेवली को मिला। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Education Minister of Assam Doctor Ranoj Pegu, decision taken in recent cabinet meeting, which college in Assam to be upgraded into university in three year? तीन सालों के अंदर कौन सा कॉलेज जो है यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट होगा? उसका नाम है बोगाईगांव कॉलेज। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और इससे पहले पांच कॉलेज का नाम ऑलरेडी अनाउंस कर दिया गया है जो कि यूनिवर्सिटी के अंदर कन्वर्ट होगा। उसका नाम है North Lakhimpur, Nagaon college, JB college, Sivasagar college, Handique girls college. ये सब कॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर कन्वर्ट हो रहा है न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 में आया था उसके हिसाब से। और नया एजुकेशन पॉलिसी का स्ट्रक्चर होगा five plus three plus three plus four होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently poet Santa Tanti pass away at the age of 69, he won Sahitya Akademi Award in which of the following year? इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड कौन सा ईयर में मिला था? 2016 में मिला था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B. Recently in which of the following state government of North East dearness allowance DA increase by 31% for government service employee? तो गवर्नमेंट सर्विस एम्प्लॉय के लिए डियरनेस 31% कर दिया गया है। कौन सा स्टेट में? उस स्टेट का नाम है असम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, to remove language barrier in civil service exam conducted by APSC, English and Assamese paper to be withdrawn subject to fulfil three conditions, which of the following is not the condition? तो इनमें से कौन सा कंडीशन नहीं है? Candidate must be resident of Assam एक कंडीशन है। Name register in employment exchange in Assam ये भी कंडीशन है।
Must be fluent in speaking Assamese और other recognise language of Assam, ये भी कंडीशन है। Candidate must have M I L Assamese subject in degree level, A option एक कंडीशन नहीं है जो दिया है ऑप्शन नंबर डी में। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे कंडीशन कौन कौन सा है, candidate must be resident of Assam, name register in employment exchange in Assam, must be fluent in speaking Assamese और other recognise language of Assam, ये तीन कंडीशन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day 72 constitution day और संविधान दिवस is celebrated recently. हाल ही में 72 कॉन्स्टिट्यूशन डे जिसको संविधान दिवस भी कहा जाता है वो मनाया गया, कब मनाया गया? 26 नवंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। संविधान दिवस इस दिन को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 26 नवंबर 1950 में संविधान को लागू किया गया था। असम से आठ मेंबर कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को रिप्रेजेंट किए थे, उनका नाम इस प्रकार है: निभरन चंद्र लस्कर, धरिंदर बसुमतारी, गोपीनाथ बरदोलोई, जे जे एम निकोलस रॉय, कुलिंदर चलिहा, रोहिणी कुमार चौधरी, सैयद मोहम्मद सदुल्ला, अब्दुल रऊफ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following personality is often referred as milkman of India. किनको मिल्कमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है? डॉक्टर वर्गीस कुरियन को मिल्कमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। और हाल ही में नेशनल मिल्क डे मनाया गया 26 नवंबर को to mark doctor Verghese Kurien birth anniversary. तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन का बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करते हुए नेशनल मिल्क डे मनाया गया और ये सबसे पहले शुरू हुआ था मनाने के लिए 2014 से इसको मनाया जा रहा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has been ranked as best police station in India. India में कौन सा पुलिस स्टेशन को बेस्ट पुलिस स्टेशन का दर्जा मिला है? उसका नाम है सरदार बाजार पुलिस स्टेशन जो कि दिल्ली में है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और सेकेंड पोजीशन पे गंगापुर पुलिस स्टेशन जो कि उड़ीसा में है उसको मिला है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently a first Indian honour with knighthood in Italy, he is from which of the following state of India. हाल ही में फर्स्ट इंडियन को नाइटहुड इन इटली मिला, वो कौन सा स्टेट से बिलोंग करते हैं? उस स्टेट का नाम है केरल और उनका नाम है सोहन रॉय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following edition of biennial exercise Dosti between Maldives, India, Sri Lanka is taking place in Maldives. तो कौन सा एडिशन था? 15 एडिशन था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number E. Who is appointed as brand ambassador of Arunachal Pradesh golden jubilee celebration, उनका नाम है संजय दत्त। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Omicron variant of corona virus has been seen in which of the following country identify by W H O. उस कंट्री का नाम है साउथ अफ्रीका। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और जो नया कोरोना वायरस ओमिक्रॉन है इसका साइंटिफिक नाम डिस्कवर किया गया है B dot one dot one five two nine. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day national organ donor day was celebrated. National organ donor day कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 27 नवंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसको सबसे पहली बार मनाया गया था 2010 में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per a new disaster report by State Bank of India What is the rank of India in number of natural disaster since 1900? तो इसमें इंडिया का रैंक कितना है, थर्ड है, और फर्स्ट और सेकंड पोजीशन पे यूएस और चाइना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, a three day cherry blossom festival has been inaugurated in which of the following state of India? उस स्टेट का नाम है मेघालय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state or UT has decided to take its senior citizen to Kartarpur Sahib in Pakistan under free pilgrimage scheme? तो उस यूटी का नाम है दिल्ली। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which of the following has appointed former State Bank of India chairman Rajnish Kumar to its board as additional and independent director? तो उसका नाम है हीरो मोटर कॉर्प्स। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state or UT government has launch Mukhyamantri Teerth Yojana? तो उस यूटी का नाम है दिल्ली। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, under existing APSC combined competitive exam rule 1989 the question paper are set out only in English. तो पहले का जो एपीएससी का रूल था 1989 के हिसाब से जो क्वेश्चन पेपर था वो ओनली इंग्लिश में आता था। Government of Assam has decided that the question paper of the this exam यानी APSC exam will be set out in which of the following language. तो उस लैंग्वेज का नाम है असमीज। यानी अब क्वेश्चन पेपर जो है इंग्लिश और असमीज दोनों मीडियम के अंदर आएगा। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number C. According to new education policy 2020, education structure to be change in Assam from existing ten plus two to five plus three plus four by 2023। Pre school level come under. तो जो इसके अंदर प्री लेवल है वो किसके अंदर आएगा, डायरेक्टरेट ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन के अंदर आएगा। इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बाकी इसके अंदर और भी जो स्ट्रक्चर है, five years pre school a directorate of elementary education के अंदर आएगा, और इसके अंदर जो थ्री है, थ्री फोर फाइव क्लास जो है ये भी डायरेक्टरेट ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन के अंदर आएगा, और नेक्स्ट जो थ्री है सिक्स सेवन एट ए डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के अंदर आएगा, और लास्ट का जो फोर है नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व ए आएगा डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के अंदर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, handbook on cyber security one stop guide to stay safe online has been launch by which of the following department in Assam. तो हाल ही में हैंडबुक लॉन्च किया गया है साइबर सिक्योरिटी का, one of the best book है साइबर सिक्योरिटी के अंदर, आप लोग पढ़ सकेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा या फिर टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तो आप सभी को साइबर सिक्योरिटी हैंडबुक जो किताब लॉन्च किया गया है असम में, कौन सा डिपार्टमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है ये बताना है। उस डिपार्टमेंट का नाम है असम पुलिस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A, Assam police का डायरेक्टर जनरल का नाम है श्री भास्कर ज्योति महंत। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Assam micro finance initiative and relief scheme 2021 has been launch by doctor Himanta Biswa Sarma recently in which of the following city of Assam. तो हाल ही में कौन सा सिटी में इसको लॉन्च किया गया है, उस सिटी का नाम है तेजपुर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is first CM of Karbi Anglong earlier called Mikir Hills district council whose sixty seven death anniversary has been observed recently.
तो सीईएम बताना है कार्बी आंगलोंग का फर्स्ट सीईएम, उनका नाम है लेट खोरसिंग तेरांग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और एट प्रेजेंट में जो सीईएम है उनका नाम है तोलीराम रोंगहांग। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली हर घर दस्तक campaign to achieve COVID nineteen vaccination has been launch in which of the following state. तो हाल ही में हर घर दस्तक नाम का campaign complete COVID nineteen vaccination के लिए कौन सा स्टेट में लॉन्च किया गया है? उस स्टेट का नाम है असम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, असम में हर घर दस्तक नाम का कैंपेन लॉन्च किया गया है उनतीस नवंबर से लेकर पाँच दिसंबर तक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, National Cadet Corps Day is celebrated every year on. National Cadet Corps Day हर साल कब मनाया जाता है? नवंबर का फोर्थ संडे को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और इस बार इसका सेवेंटी थ्री एनिवर्सरी मनाया गया। और एनसीसी के बारे में और भी जानते हैं। एनसीसी का जो हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में है। एनसीसी का मोटो क्या है? Unity and discipline. इसका जो डायरेक्टर जनरल है उनका नाम क्या है? गुरबीर पाल सिंह है, ठीक है। तो who was elected as first women president of Indian Mountaineering Foundation? Indian Mountaineering Foundation का फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट किसको बनाया गया? उनका नाम है हर्षवंती बिष्ट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won the Indian film personality of the year award 2021 at the 52 edition of International Film Festival of India? उनका नाम है प्रसून जोशी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following won the best film award at six BRICS film festival award? उसका नाम आप सभी को बताना है जिसको सिक्स फिल्म फेस्टिवल के अंदर बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। उसका नाम है the Sun Above Me Never Set और ब्रैकेट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently in which of the following state world tallest pier bridge is constructing by Indian Railway? तो वर्ल्ड का सबसे टॉलेस्ट पीर ब्रिज जो है Indian Railway कंस्ट्रक्ट कर रहा है कौन सा स्टेट में? उस स्टेट का नाम है मणिपुर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और इस ब्रिज का जो लंबाई है यानी हाइट है 141 मीटर लॉन्ग है, यानी हाइट है इसका। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day International Day of Solidarity with Palestine People Day was observe? तो कब मनाया जाता है International Day of Solidarity with Palestine People Day? उनतीस नवंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Himanta Biswa Sarma launch construction of work of 8.25 kilometre Majuli Jorhat bridge including immediate approach over dash river on N H seven one five K in Majuli. तो उस रिवर का नाम बताना है, उसका नाम है ब्रह्मपुत्र। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A. Recently in which of the following city of Assam Assam Book Fair is going to held from twenty nine December? तो असम का कौन सा सिटी में असम बुक फेयर होने जा रहा है? उस सिटी का नाम है गुवाहाटी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day Assam Diwas also known as Sukhafa Diwas is celebrated? तो असम दिवस जिसको सुखाफा दिवस भी कहा जाता है कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state or UT has recently held first ever herbal festival? तो उस यूटी या फिर स्टेट का नाम क्या है? उसका नाम है जम्मू एंड कश्मीर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently 57 BSF Border Security Force Raising Day celebrated on which day? तो हाल ही में 57 बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का राइजिंग डे कब मनाया गया? फर्स्ट दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसको मनाया कहाँ गया? जैसलमेर राजस्थान के अंदर इसको मनाया गया।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following platform has appointed Parag Agrawal as its new CEO. तो पराग अग्रवाल को किसका सीईओ बनाया गया? उसका नाम है ट्विटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is going to take charge as new Indian Navy chief of India. तो इंडिया का न्यू नेवी चीफ कौन बनेंगे? उनका नाम है आर हरि कुमार। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इससे पहले करमबीर सिंह थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has become the largest manufacturing hub in the country as per RBI. तो आरबीआई के हिसाब से सबसे लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग हब कौन सा स्टेट है? उसका नाम है गुजरात। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won Ballon d'Or award for best player in the world in 2021। उनका नाम है लियोन मेसी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently on which day World AIDS Day is observe. तो वर्ल्ड एड्स डे कब मनाया गया? फर्स्ट दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और इस बार का थीम याद रखना है वर्ल्ड एड्स डे का, इसका थीम था end inequality, end AIDS and end pandemic. इस बार का वर्ल्ड एड्स डे का थीम था। Name the person who is going to receive Assam highest civilian award Assam Vaibhav. Assam Vaibhav award जो कि असम का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, किसको मिलेगा? Ratan Tata को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number C. Ratan Tata सबसे पहला पर्सन बने जिनको असम हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिलेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day International Day of Person with Disability Day was observe. International Day of Person with Disability कब मनाया जाता है? तीन दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following day is marked as International Day for Abolition of Slavery. International Day for Abolition of Slavery कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दो दिसंबर को नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे भी मनाया जाता है और इसी दिन को वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे भी मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently fifty nine statehood day is celebrated of which of the following North East state. तो फिफ्टी नाइन स्टेटहुड डे कौन सा स्टेट का मनाया गया? उस स्टेट का नाम है नागालैंड। नागालैंड का फॉर्मेशन 1963 में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और हाल ही में नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल भी मनाया जा रहा है, ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the book Democracy Politics and Governance. Democracy Politics और गवर्नेंस का राइटर का नाम क्या है? उनका नाम है ए सूर्य प्रकाश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following has been crowned as women of the year by World Athletics. उनका नाम है अनुज बॉबी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली एन यूनिक इनिशिएटिव हम दो हमारे दो helmets campaign has been launch in which of the following state. तो हाल ही में हम दो हमारे दो हेलमेट्स नाम का कैंपेन कौन सा स्टेट में लॉन्च किया गया? असम स्टेट में। असम स्टेट में Assam Police के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A. Recently which of the following state government approve a bill to conduct common exam for grade three and grade four post. तो उस स्टेट का नाम बताना है जो कि हाल ही में एक बिल अप्रूव किया है जो कि सभी एग्जाम यानी ग्रेड थ्री और ग्रेड फोर के लिए एक ही एग्जाम होगा, उसके लिए एक बिल पास किया गया है, उस स्टेट का नाम है असम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
Approval to the bill for the Assam Direct Recruitment Commission for analogous post in grade 3 and grade 4 Act 2021। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Justice for the जज is an autobiography of which of the following person. Justice for the जज जो है ऑटोबायोग्राफी कौन सा पर्सन का है, उनका नाम है रंजन गोगोई। रंजन गोगोई का ऑटोबायोग्राफी का नाम है जस्टिस फॉर द जज। रंजन गोगोई इससे पहले इंडिया का चीफ जस्टिस हुआ करते थे। एट प्रेजेंट में जो चीफ जस्टिस है उनका नाम है जस्टिस रमना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day national Vijay Diwas is celebrated. National Vijay Diwas कब मनाया जाता है? 16 दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following state Gunotsav two phases from April 2022 will be held to help school going children's performance. तो उस स्टेट का नाम बताना है जहाँ पे गुणोत्सव 2022 में होगा, उसका नाम है असम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who has taken charge as chairman of chief of defence staff, यानी सीडीएस का नया चीफ किसको बनाया गया है, उनका नाम है मनोज मुकुंद नरवाने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इससे पहले जो चीफ थे उनका नाम है जनरल बिपिन रावत, इनका हेलीकॉप्टर क्रैश में यहाँ पे निधन हो गया, इसीलिए नया चीफ बनाया गया एम ए मनोज मुकुंद नरवाने को। और जनरल रावत जो है ये चार्ज लिए थे 31 दिसंबर 2019 में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which of the following person awarded Assam Gaurav award to honour exemplary service of the individual toward society, उनका नाम है श्री खरसिंग तेरांग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B. Assam Gaurav award के साथ और दो अवार्ड दिया गया है, उसका नाम है Assam Baibhav अवार्ड जो कि श्री Ratan Tata को दिया गया है, और नेक्स्ट का नाम है असम सौरभ अवार्ड जो कि टोटल 5 पर्सन को दिया गया है। तो यहाँ पे पांचों का नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप सभी को याद रखना होगा। इनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लवलीना बोरगोहाई को मिला जो कि ओलंपिक्स, टोक्यो ओलंपिक्स में इनको मेडल मिला, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। वैसे सभी का नाम आप सभी लोग याद कर पाएंगे, आप सभी को पीडीएफ में मिल जाएगा डायरेक्टली, वहाँ से आप सभी लोग पढ़ पाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following has been named as the Times Magazine person of the year for 2021, उनका नाम है एलॉन मस्क। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following international financial institution has recently approve 112 million dollar loan for establishment of Assam skill university, उसका नाम है एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is CEO of Serum Institute of India. Serum Institute of India का सीईओ का नाम क्या है? अदार पूनावाला, जो कि कोवैक्सीन कोविड नाइन्टीन का जो बनाया गया था इंडिया में, उसके द्वारा बनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following state the state government pass a resolution to engage guest faculty in elementary and secondary government school, उस स्टेट का नाम है असम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, India is dash most affected country by spam call in 2021 as per Truecaller. तो इंडिया का रैंक इसमें फोर्थ पोजीशन पे है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day international civil aviation day is observe. International civil aviation day कब मनाया जाता है? 7 दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day National Energy Conservation Day is observe. National Energy Conservation Day 14 दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in world talent ranking report according to latest edition of IMD। तो इसमें इंडिया का रैंक 59 है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और इसमें जो टॉप पोजीशन पे है उस कंट्री का नाम है स्विट्जरलैंड। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day Human Rights Day is observe. Human Rights Day कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और 9 दिसंबर को इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे मनाया जाता है। तो दोनों आप सभी को याद रखना है। Which of the following has been recently awarded with the prestigious Golden Peacock Environment Management Award 2021? उसका नाम है सेल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सेल का फुल फॉर्म होता है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इसका फॉर्मेशन 1954 में हुआ था। इसका जो सीईओ है उनका नाम है सोमा मंडल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, upon completion of work which of the following will become the longest expressway of Uttar Pradesh? उसका नाम है गंगा एक्सप्रेसवे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently India successfully test fire new generation ballistic missile Agni P. What does P stand for in Agni P? Agni P में पी का फुल फॉर्म क्या होता है? पी का फुल फॉर्म होता है प्राइम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is Goa Liberation Day observe every year? Goa Liberation Day कब मनाया जाता है? 19 दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many wetland site are there in India recognise by Ramsar Convention? India में वेटलैंड साइट कितना है? 47 है। हाल ही में एक नया ऐड हुआ, उसका नाम है हैदरपुर, जो कि उत्तर प्रदेश में है। और इसी के साथ इंडिया में टोटल वेटलैंड साइट हो गया 47। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who become Miss Universe 2021 from India which bring the crown home after 21 years? तो 21 ईयर्स के बाद कोई भी इंडिया में मिस यूनिवर्स बनी, उनका नाम है हनराज संधू। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और 2000 सन में लारा दत्ता बनी थी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which is the first country in the world to become 100% paperless? तो वर्ल्ड का कौन सा कंट्री जो कि 100% पेपरलेस हुआ, उसका नाम है यूएई दुबई। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently seven edition of International Science Festival held in which of the following city? तो हाल ही में seventh edition International Science Festival का कहाँ पे हुआ था? पनाजी में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which country confers its highest civilian decoration Order of the Druk Gyalpo to Prime Minister Narendra Modi? उस कंट्री का नाम है भूटान। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many relief for Covid hit families will be given to those who died of COVID nineteen by Assam government? तो कितना रिलीफ फंड दिया जाएगा? 50,000 दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ने who is the author of the book Rewinding of first 25 years of Ministry of Electronics and Information Technology? तो इस किताब का ऑथर का नाम बताना, उनका नाम है एस एस ओबरॉय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following day is observe as international human solidarity day. International human solidarity day कब मनाया जाता है? बीस दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। हम लोग दिसंबर महीना में जितना भी इंपॉर्टेंट डेट पार हो चुका है उसको रिवीजन कर लेते हैं। फर्स्ट दिसंबर को मनाया गया वर्ल्ड एड्स डे, इसी दिन को मनाया गया बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स डे। दो दिसंबर को मनाया गया international day for abolition of slavery. दो दिसंबर को ही मनाया गया वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे। दो दिसंबर को ही मनाया गया नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे। तीन दिसंबर को मनाया गया international day of person with disability और चार दिसंबर को मनाया गया इंडियन नेवी डे। पाँच दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे और पाँच दिसंबर को ही इंटरनेशनल वॉलंटियर डे और इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे और इसी दिन को आर्म फोर्स फ्लैग डे भी मनाया गया। नौ दिसंबर को इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे, दस दिसंबर को ह्यूमन राइट्स डे, इसके बाद ग्यारह दिसंबर को इंटरनेशनल माउंटेन डे, बारह दिसंबर को इंटरनेशनल डे ऑफ न्यूट्रलिटी मनाया गया और बारह दिसंबर को ही international universal health coverage day भी मनाया गया। फोर्टीन दिसंबर को मनाया गया नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे, सोलह दिसंबर को मनाया गया विजय दिवस, अठारह दिसंबर को मनाया गया इंटरनेशनल माइग्रेंट डे और बीस दिसंबर को इंटरनेशनल ह्यूमन सोलिडारिटी डे मनाया गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state has appointed Rishabh Pant as its brand ambassador. तो ऋषभ पंत को कौन सा स्टेट का brand ambassador बनाया गया है? उसका नाम है उत्तराखंड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उत्तराखंड का दो कैपिटल है, एक का नाम है देहरादून जो कि विंटर कैपिटल है, दूसरा गिरसन जो कि समर कैपिटल है। यहाँ पे जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है पुष्कर सिंह, यहाँ पे जो गवर्नर है उनका नाम है गुरमीत सिंह। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has received the global entrepreneur of the year award business transformation from the Indus entrepreneur base out of Silicon Valley. तो ये अवार्ड किसको मिला? उनका नाम है कुमार मंगलम बिरला। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently an eviction drive was carried out by the land and revenue department in which of the following district of Assam. तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट में इसको कैरिड आउट किया गया? उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है कार्बी आंगलोंग। कार्बी आंगलोंग का लोहरीजान में इसको, जो कि नागालैंड बॉर्डर का क्लोज में पड़ता है, यहाँ पे इविक्शन ड्राइव कैरिड आउट किया गया, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Nagaland assembly adopt resolution demanding repeal of AFSPA, what is the full form of AFSPA. तो आप सभी को बताना है आफ्सा का फुल फॉर्म क्या होता है। Arm force special power act इसका फुल फॉर्म होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ने recently Assam CM doctor Himanta Biswa Sarma expresses happiness over IOCL initiating action for capacity expansion of Digboi refinery. In which year Digboi refinery was set up? Digboi refinery का सेटअप कब हुआ था? 1901 में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state will launch the free smartphone Yojana to dole out one lakh smartphones. उस स्टेट का नाम है उत्तर प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who among the following has recently appointed as member of Badminton World Federation Athletics Commission till 2025? उनका नाम है पीवी सिंधु। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which state has top in Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana list with highest number of bank account? उस स्टेट का नाम है उत्तर प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है recently who has been appointed as India's next ambassador to China? तो चाइना कंट्री के लिए इंडिया से एम्बेसडर किसको बनाया गया? उनका नाम है प्रदीप कुमार रावत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which country was hit by typhoon Rai, the strongest typhoon of 2021? 2021 का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टाइफून टाइफून राय कहाँ पे आया था? फिलीपींस कंट्री में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number one. Recently, the analogous post in class 3 and class 4 bill 2021 was passed in Assam Legislative Assembly. Which of the following are the highlight of the bill? तो हाल ही में क्लास थ्री क्लास फोर जो एग्जाम लेवल का जो एग्जाम है उसके लिए एक ही एग्जाम होगा, उसके लिए आसाम लेजिस्लेटिव असेंबली में एक बिल पास किया गया। उसके बारे में आप सभी को बता रहे हैं यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है कौन सा सही है। Curtail expenditures incurred earlier in multiple recruitment, ये ऑप्शन सही है। Less expenses hassles for candidate who earlier had to appear in multiple exam, ये भी ऑप्शन सही है। No outsourcing to private company, ये भी सही है। इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number D, all of the above इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है in which year the government of India announce December 22 as national mathematics day? 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाया जाता है। आप सभी को बताना है इंडियन गवर्नमेंट इसको अनाउंस कब किया? इसको अनाउंस किया गया था 2012 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है former Twitter India head Manish Maheshwari recently announce to launch a tech startup name. तो इसका नाम आप सभी को बताना है, इसका नाम रहेगा मेटा वर्सिटी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following has been awarded the global entrepreneur of the year award business transformation? उनका नाम है कुमार मंगलम बिरला। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which tech company has been selected by Airbus as strategic supplier? उस टेक कंपनी का नाम है टाटा टेक्नोलॉजी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has tied up with Bhabha Atomic Research Centre for producing green hydrogen? उसका नाम है बीपीसीएल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following state government has started Khel nursery scheme 2022-23 to to promote sports? तो खेल नर्सरी नाम का स्कीम कौन सा स्टेट में शुरू किया गया है? उस स्टेट का नाम है हरियाणा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है recently India has successfully test fire short range surface to surface guided ballistic missile Pralay. Which of the following has develop this solid fuel ballistic missile? तो इसको कौन डेवलप किया है? उसका नाम है DRDO, defence research development organisation इसका फुल फॉर्म होता है। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इसका फॉर्मेशन 1958 में हुआ था। इसका जो हेड है उनका नाम है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है in which year did government of India declare December 23 as national pharma day?
तेईस दिसंबर को नेशनल फार्मर डे या फिर किसान दिवस मनाया जाता है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कब इसको डिक्लेयर किया था? इसको डिक्लेयर किया गया था 2001 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और इसी दिन को चौधरी चरण सिंह का जन्मदिन होता है, उसके उपलक्ष्य में नेशनल फार्मर डे मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Assam Cattle Preservation Bill 2021 was pass in the state assembly earlier this year replacing the Assam Cattle Preservation Act of which of the following year. तो इसका सही आंसर है 1950। 1950 का एक्ट को रिप्लेस करते हुए आसाम कैटल प्रिजर्वेशन बिल 2021 में पास किया गया। इसको पास किया गया था 9 दिसंबर 2021 में। आसाम कैटल प्रिजर्वेशन एक्ट को लाया हुआ लगभग चार महीना हो चुका है। ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इसके अंदर दो बड़ा अमेंडमेंट लाया गया। सबसे पहला अमेंडमेंट है, one amendment is that the appropriate court on being approached by the police officer may make such order for sale the seized vehicle conveyance including boat vessel etcetera except cattle. तो यहाँ पे सबसे पर, पहला बदलाव लाया गया कि जो भी यहाँ पे पुलिस ऑफिसर किसी भी व्हीकल को सीसाइज करेंगे, बोट या फिर वेसल को सीसाइज करेंगे, उसको पब्लिक ऑक्शन कर सकते हैं कोर्ट की ऑर्डर के बाद। सबसे पहला बदलाव। नेक्स्ट यहाँ पे अमेंडमेंट लाया गया, इंटर डिस्ट्रिक्ट मूवमेंट कैटल का हो सकता है। पहले ये नहीं हुआ करता था, लेकिन अब जो है इसमें इसमें अमेंडमेंट लाने के बाद इंटर डिस्ट्रिक्ट मूवमेंट हो सकता है, लेकिन बॉर्डर जो डिस्ट्रिक्ट है, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे अभी भी मूवमेंट नहीं हो सकता है। लेकिन जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट नहीं है उस उसके अंदर डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट मूवमेंट यहाँ पे हो सकता है। तो दो बड़ा इस बिल के अंदर, इस एक्ट के अंदर अमेंडमेंट लाया गया, ठीक है। Recently who became the first Lok Sabha Speaker of India who attended session of Assam Legislative Assembly. Assam Legislative Assembly को अटेंड करने वाला लोकसभा का सबसे पहला स्पीकर का नाम है ओम बिरला। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A, Om Birla India का सेवनटीन नंबर का लोकसभा का स्पीकर है। और इसके साथ एक इनके द्वारा एक ऑनलाइन पोर्टल का भी लॉन्च किया गया था, उसका नाम है आसाम विधानसभा डॉट ओ आर जी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently ninety seven birth anniversary of which of the following is observe as good governance day. Good governance day मनाया जाता है ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को। इस दिन किसका बर्थडे होता है और जिसका नाइन्टी सेवन बर्थडे मनाया गया, इस दिन अटल बिहारी वाजपेयी का बर्थडे होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Orissa longest bridge T Setu is build across which river. उस रिवर का नाम है महानदी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उड़ीसा का chief minister Naveen Patnaik has inaugurated T Setu, the state longest bridge over Mahanadi in Cuttack district. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently on which day National Consumer Day is observe. National Consumer Day कब मनाया जाता है? ट्वेंटी फोर दिसंबर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who has been appointed as acting chief justice of Uttarakhand High Court. उनका नाम है एस के मिश्रा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इंडिया का चीफ जस्टिस का नाम है एन वी रमना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the Indian cricketer who recently announces retirement from all form of cricket. उनका नाम है हरभजन सिंह। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इस वीडियो में हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.